हेलो फ्रेंड्स, इस video में एक व्यूवर या एक स्टूडेंट एक गो लाइव एप्लीकेशन को कैसे use kar sakta hai, उसमें क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं, इस video में आपको सारे उन ऑप्शन के बारे में जानकारी मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे हम एक मीटिंग में ज्वाइन हो सकते हैं और वहाँ पे क्या कौन-कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिनका हम use kar sakte हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखते हैं कि क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं हमारे पास में और उनको हम कैसे use kar sakte हैं। आप सभी लोगों को गूगल क्रोम ओपन कर लेना है और उसकी सेटिंग में जाके माइक्रोफोन को अलाउ कर देना है एंड कैमरे ऑप्शन को अलाउ कर देना है। आपके पास में जो लिंक आया है मीटिंग के लिए या फिर क्लास के लिए, उस लिंक को कॉपी कर लेना है वहाँ से और यहाँ पे लाके उस यूआरएल को पेस्ट कर देना है। तो जब आप यूआरएल को पेस्ट कर देंगे यहाँ पे, तो आपके पास में एक पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे सिंपली आपको अपना नाम डालना है। नाम डालने के बाद में ज्वाइन पे क्लिक कर देना है। तो आप गो लाइव के एप्लीकेशन पे चले जाएंगे। जब वहाँ पे आप जाते हैं तो आपके पास में बेसिकली दो ऑप्शन अपीयर होते हैं, एक माइक्रोफोन का एंड लिसन ओनली का। तो आपको माइक्रोफोन के ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्योंकि अगर आप सिर्फ लिसन ओनली के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो सिर्फ आप चीज़ों को सुन पाएंगे, अपनी तरफ से कोई भी इनपुट नहीं दे पाएंगे। इसलिए आप लोगों को माइक्रोफोन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में एक छोटा सा इको टेस्ट होता है, उसमें आप सुन सकते हैं कि आपकी वॉइस क्लियर है या फिर नहीं क्लियर है। तो उस इको टेस्ट को होने के बाद में आपके पास में अगेन ऑप्शन आता है येस एंड नो का। तो आपको सिंपली येस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आप मीटिंग में एंटर हो जाएंगे। उसके बाद में आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे सर्टेन कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं। तो उन ऑप्शंस में जैसे यह, ये है माइक का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप म्यूट एंड अनम्यूट कर सकते हैं अपने आप को। उसी के बगल में लीव ऑडियो का है, तो वहाँ से आप ऑडियो को लीव भी कर सकते हैं और वहीं से ऑडियो को ज्वाइन भी कर सकते हैं। उसके जस्ट बगल में शेयर वेबकैम का ऑप्शन है, तो उस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपके पास में एक विंडो ओपन हो जाता है जहाँ से आप अपनी नेट की क्वालिटी के हिसाब से आप वेबकैम की क्वालिटी को भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद में शेयर वेबकैम पे क्लिक कर देंगे। After that left hand side में आप देखेंगे पब्लिक चैट का ऑप्शन है, तो वहाँ पे आपका जैसे कोई कॉमन क्वेश्चन है वो आप पुटअप करना चाहते हैं या कोई टॉपिक डिस्कस हो रहा है और आपको कोई क्वेश्चन पुटअप करना है, तो वहाँ पे आप लिख के क्वेश्चन भी टाइप कर सकते हैं, तो वो सारे व्यूवर्स के पास में क्वेश्चन चला जाएगा। उसके बाद में आप देखेंगे शेयर नोट्स का ऑप्शन है, तो शेयर नोट्स के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे then again right hand side में एक विंडो जो है आपके ओपन हो जाएगा। वहाँ पे जो भी नोट्स आपको प्रोवाइड किए गए होंगे उन नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पे कुछ सर्टेन ऑप्शन जैसे बोल्ड इटैलिक के भी हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको एक इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और प्लेन टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास में एक डॉक्यूमेंट फाइल जो है वो सेव हो जाएगी और एच टी एम एल पे क्लिक करेंगे अगर तो आपके पास में एज अ लिंक के फॉर्म में फाइल जो है वो सेव हो जाएगी।
After that right hand side में कुछ आपके पास में टूल्स अवेलेबल हैं, उस पर क्लिक करेंगे। देन आप टेक्स्ट का टूल होगा, लाइन का टूल होगा, सर्कल है, ट्रायंगल है, rectangle, different types of tools available हैं यहाँ पे। तो वहाँ से आपको जैसे आप कोई भी सेशन चल रहा है, टीचर पढ़ा रहा है, आपकी कोई क्वेरी है, तो सिंपली आप ऐसे सर्कल करके मार्क कर सकते हैं। और अंडू का ऑप्शन है जिससे कि आपने जो सर्कल किया होगा उस पर क्लिक करेंगे, देन वो ऑप्शन वहाँ से चला जाएगा। और टेक्स्ट का ऑप्शन है, जैसे आपको कुछ लिख के उसी डॉक्यूमेंट पे पूछना है तो सिंपली आपने लिख दिया वहीं पे, तो वो ऑन द स्पॉट जो है रियल टाइम पे उसी डॉक्यूमेंट पे रन होना शुरू हो जाएगा। डिलीट का भी ऑप्शन है वहीं से, उसी तरीके से वहीं पे कि आपने जो लिखा है वो आप डिलीट भी कर सकते हैं। उसके बाद में आपकी स्क्रीन पे जो ये फाइल है उसमें आप राइट हैंड साइड में नीचे की तरफ देखेंगे तो फोर एरोज है, उस पर जब आप क्लिक कर देंगे देन आपके पास जो ये डॉक्यूमेंट है वो फुल स्क्रीन पे भी हो जाएगा। और टीचर अगर आपको प्रेजेंटर बना देता है तो आपके पास में और ऑप्शंस आ जाते हैं, जस्ट लाइक आप देख रहे होंगे एक एक्शन बटन है जो प्लस का है, उस पर क्लिक करेंगे तो आप वहाँ से कोई भी फाइल को अपलोड कर सकते हैं जो भी आपके सिस्टम पे होगी, ठीक है। और कुछ और ऑप्शन आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, जूम इन का ऑप्शन है, जूम आउट का ऑप्शन है, यहाँ से आप फुल स्क्रीन कर सकते हैं, वाइड स्क्रीन कर सकते हैं। ये सारे आपके पास में ऑप्शंस अवेलेबल होंगे। और आप अपनी स्क्रीन भी शेयर कर सकते हैं, जहाँ से आपने शेयर वेबकैम ऑन किया था उसी के जस्ट बगल में स्क्रीन शेयरिंग का भी ऑप्शन है। उसके बाद में आप लास्ट में देखेंगे थ्री डॉट्स हैं ऊपर राइट हैंड साइड में अपर साइड की तरफ, तो वहाँ पे जब आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पे कुछ सेटिंग का ऑप्शंस आते हैं और वहाँ से आप मीटिंग को भी लेफ्ट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें थी गो लाइव एप्लीकेशन के बारे में।